गाजियाबाद के नंकराम में धर्मांतरन के आरोक लगे एक समूह पर और उनका कहना है कि वहाँ पर किसी तरह का धर्मांतरन नहीं हो रहा था बलकि उन्होंने खाने पर कुछ अधिथियों को आमंत्रित किया था और जिस वक्त वो लोग भोजन करने के लिए बैटे थे उसी जिस तरह से आपने पिछले दिनों में देखा कि राश्रिय मसी विकास संगठन ने मसी समाज को एकटा करके अब मसी ही लोगों पर कोई भी धर्मांतरन का दोश लगा सकेगा इस विदे का कड़ा विरोध किया था ये विरोध क्यों किया गया था आप खुद देख लीजे साध्यों सोच कर देखिए कि कैसा लगेगा कि जब हम अपने अतितियों के साथ भोजन कर रहे हैं और अचानक से कोई हमारे घर में घुज जाए और हम पर जो है किसी चीज का दोश लगा दे और पुलिस केस भी कर दी इस केस में ऐसा ही हुआ अब देखिए पुलिस का क्या कहना है कि अब देखिए उन महिला ने क्या पताया जिनके घर में ये घटना हुई थी हमारे साथ वह महिला है जिनके घर पर उस दिन पुलिस पहुंचिया और वहां से बांच लोगों को इरासत में लिया गया ना बता दी अपने दिनों से उस पतें पटाए है जब हमारे मामी पापा आयती है तो दूर दूर को ली था पुरा खेट था सबसे पचासता लोग है है आप किस धर्म में मानती हैं सबसे पहला है जो लोग आपके घर पे आये उनको पुलिस ने हिरासत में ले लिया गिरफ्तारी हो गई है फैयार भी दर्ज हो गई उनका कहना है कि धर्मांतरन का कोई रैकेट चल रहा था ता क्या सच्चाई जो है यह है कि अब हम लोग तो अगर आप इस पहन की बात से सहमत है तो वीडियो को लाइक करें महिला है जिनके घर पर उस दिन पुलिस पहुंचिया और वहां से पांच लोगों को हिरास्त में लिया गया नाम बता दीजे अपना सबसे पहले कितने दिनों से उस पते पर नहीं रहें जब हमारे ममी पापा आयते तो दूर दूर तो को रही था पुरा खेट था सबसे पहली बिल्डिंग हमारी चारी से पचासता लोग है आप किस धर्म में मानुगी है सबसे पहला है और हिंदु धरम में हूँ जाटव मेरी कास्ट है ऐ जो लोग आपके घर पे आये उनको पुलिस ने हिरासत में लिया गिरफ्तारी हो गई है फायार विदर्ज हो गई उनका कहना है कि धर्मांतरन का कोई राकेट चल रहा था क्या सच्छाई जो है यह है कि अब हम लोग तो डिसाइड करेंगे ना हमारी फ्रेंड लिस्ट में अब वालमी के से लिए जाट, बूजर, तयागी, बांवंग, लुसलमान सब लोग होते हैं वो हमारी मर्जी है हम किसको खाने पे इनवाइट रहे हमारा फ्रेंड सरकल है हमारे फुद्कर मुसलमान भाई वो भी आते हैं खाना खाते हैं तो खाना खाने में धरम परिवर्त साथ ही इस पूरे मुद्दे के नीव एक जैरी मसी नाम के भाई पर टिकी हुई है जो इनके महमानों के साथ में आए हुए थे तो इतनी ज़्यादा नफरत हो गई है मसी भाई बहनों से कि वो जो है कहीं आ जा नहीं सकते समाज के साथ उठ बैठ नहीं सकते और अगर उठेंगे बैठेंगे भी तो उन पर मसी धरम परिबरतन का दोष लगा दिया जाएगा इतनी ज़्यादा नफरत फैल रही है अब अब साथ में लेका हैं तो तो धक्का दे देंगे खाने पे इंवाइट किया खाना चल रहा था पानी का ग्लास उंको पड़ाया गया चाई भी ओपर नहीं हो पाई थी इतने में धड़दर धड़दर हमारे गेड़ वजे की कौन लोग है कौन लोग है इती चपले कैसे कर रहा है क्या हो यह हो रहा है क्या हमने वहाने में हो प्ना नाम बताओ हमारे फैंली वाले में तब बताया कि साथियों उन लोगों ने जाकर लोगों को इखटा किया और एक हंगामा एक बखेडा खड़ा करनी की जो है सला बनाई कि चलो वहाँ जाकर उन लोगों को परेशान करते हैं साथियों इन तलाशी में कुछ ना मिलने के बावजूद भी हद तो तब हो गई जब इनोंने फिर से तीन बार जो है पुलिस को तलाशी लेने के लिए बेजा आरेशस वालों को खुद कुछ नी मिला यह लोग चले गए इनको तसली नहीं हुए फिर भी लोगों ने खुद पुलिस वालों को तीन बार हमारे घर बेजा तलाशी के लिए किताबें होगा किताबी होगा किताबी पहुद ओगा किताबी ने खुद होगा किताबी है फुस्तो परूब होगा पू हैं किताब इंताव होती है हमारे तो इंत्रांत सबूत तब दिखाते जब इनके इरादे सच्चे होते ये तो नफरत भरे इरादों से आये थे और ये कहीं भी सबूत नहीं दिखाते हैं इसाई लोगों पर ऐसे ही जो है कहीं भी प्रातना सभाव में घुश जाते हैं और धर्म परिवर्तन का दोश लगा देते हैं बिना किसी सबूत के किसी को परेशान करना कहां तक सही है आप ही बताईए अब यहां धर्म परिवर्तन हो रहा है कि धर्म परिवर्तन हो रहा है कि दरम पर दोश तर देंए मगार पास तर देंघ किसी नहीं वह जदा बाव डाला है यह हमने खुद की इच्छा से अपने लोगो को खाने पे बुलाया था लेकिन लोगों इसको ब्लेंडर ना रिया प्योंकि एक जैरी मैंसी है इंसा नो बैठो था अरे बैठो तो क्या खाना नहीं दे सकते हैं उनको इत्ती बार के लोगों पुलिस पहुंची और लोगों के जासते हुए गया उनका मैना है कि एक अमंत्रिप किया था उन्हेंने कि इस मिक्रों को बोजन पे और उसके बाद ये सारा बखेरा करा हो गया आला कि तमाम लोगों के समर्थर में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लोग लगातार चुटे हुए हैं यहाँ पर उनका कहना है कि जो भी यह चीजे चल नहीं है जो साथियों देखा आपने किस तरीखे से जो है लोगों को परिशान किया जा रहा है यह विरोधियों को जो है ऐसी छूट मिल गई है कि ये जो है कहीं भी खुश जाते हैं बिना पूछें जो है किसी के भी घर में जाकर चैकिंग करने लगते हैं वीडियो बनाने लगते हैं और जो है मेहमानों को परिशान करते हैं इस पर आप क्या कहते हैं आप कुमेंट में जूरू बताएं और देखे यहाँ पर प्रशासन भी जो है इन लोगों को बंद किये हुए है और प्रशासन क्या कर रहा है उस पर देखे यह महिला ने क्या कहा है हम देख रहे हैं कि आपनों लगातार थाने के सामने जुटे हुए है क्या यह आपनों का गिरोध है कि जिस तरीके की कारवाई पुलिस नहीं है ङ let me Willow यहesian थी में थीमी बोलते जारे तो हम लोग बार बार आ रहे हैं यह लोग को थे कर रहे कि प्रॉपर तरीके चेह और घिजे यह बोल जूट बोल के नहीं आप परशान मतलिए आप सब लोग जाहिए नहीं आप यह ओजाएगा वह जाएगा ऐसे बोल बोल के लोगों को मतलब इस तरीके से करें हम लोग परिशान और अभी तक इन्होंने नहीं छोड़ा अर अभी इन्होंने 10 बजे का टाइम दिया था रैकेट वहाँ पर नहीं चल रहा था लोग आपस में बिलते जुते थे और उसी को मुद्धा बना दिया गया है साथ ही इस वीडियो पर आपकी क्यार आया है कोमेंट में जरूर बताएं चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सबस्क्राइब कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको पिल सके धन्यवाद